डॉग unique cafe में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आज की जानकारी बहुत खास होने वाली है क्योंकि दोस्तों हमारे एक व्यूअर्स हैं, इन्होंने हमें कमेंट में पूछा है कि सर एक Street डॉग है, उसको सर्दी लग गई है और सुस्त भी है, कौन सी दवा दें जो वो आसानी से खा ले। तो दोस्तों आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है और Street डॉग में सबसे ज़्यादा परेशानी यही हो रही है कि Street डॉग को सर्दी लग जाती है या उसको फीवर हो जाता है, उसको जुकाम लग जाता है। तो उस कंडीशन में अपन कौन सी मेडिसिन दें और जो कौन सी सेफ़, जो सेफेस्ट मेडिसिन है जो Street डॉग को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं करेगी। और दूसरा जो है दोस्तों, देना बहुत आसान होना चाहिए। तो दोस्तों इनका कमेंट बहुत अच्छा है। अगर आप Street डॉग लवर हैं, आप Street डॉग की केयर कर रहे हैं तो आप ये मेडिसिन नोट कर लें। आपको लगता है जब भी आपके पास कोई Street डॉग है गली मोहल्ले में, उसको सर्दी लग गई है, जुकाम है, उसको बुखार है, इवन अगर उसको कोई चोट लग गई है, सूजन है किसी भी प्रकार की, तो दोस्तों वहाँ पे भी अपन दर्द कम करने के लिए दे सकते हैं। तो दोस्तों आज जो जिस मेडिसिन के बारे में बता रहा हूँ, एक तरह से हर्बल प्रिपरेशन है, हर्बल मेडिसिन है, जिसका नाम है हिमपायरिन। हिमपायरिन दोस्तों आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। इस पर मैंने पहले एक डिटेल सी वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में भी दे देता हूँ और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में भी दोस्तों इसका लिंक दोस्तों मिल जाएगा, वहाँ पे आप पूरी डिटेल ले सकते हैं। पर दोस्तों ये इनका जो रितु जी का कमेंट था कि हमें ऐसी मेडिसिन बताएं, तो दोस्तों ये जो मेडिसिन हिमपायरिन है, सेफ़ मेडिसिन है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। एक तरह से डॉग में जो इम्यूनिटी ही बनाती है, जिससे डॉग जो है सर्दी जुकाम से और फीवर से डॉग जो है बचा रहता है। तो सर्दियों में आपको लगता है कि आपके Street डॉग है उसको सर्दी है, जुकाम जो हो रहा है, उसको फीवर हो रहा है या किसी प्रकार का पेन है, तो वहाँ पे अपन दे सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज़ कितनी देनी होती है। दोस्तों डोज़ की जहाँ तक बात आती है, अगर स्मॉल ब्रीड है या जो छोटा पपी है तो उसको अपन कितनी मात्रा दे सकते हैं। दोस्तों वहाँ पे अपन एक से दो एम एल अपन दोस्तों दे सकते हैं। अगर जो डॉग है, पपी है, उसको कम प्रॉब्लम है तो वहाँ पे अपन एक बार देवें। अगर दोस्तों तकलीफ़ ज़्यादा है, सर्दी ज़्यादा लगी हुई है, तो दोस्तों वहाँ पे अपन दिन में दो बार भी दे सकते हैं। दोस्तों अगर लार्ज डॉग है, उसका वेट अच्छा खासा है, बीस तीस किलो के आसपास है, क्योंकि जो Street डॉग जो होते हैं उनका वेट तीस किलो के आसपास ही मिलता है, बीस या तीस किलो के आसपास। दोस्तों वहाँ पे अपन दो से तीन एम एल तक दिन में दो बार भी दोस्तों अपन दे सकते हैं। दोस्तों ये मेडिसिन अपन लगातार अपन दो से तीन दिन अपन देवें, जब अपने को लग गया है डॉग ठीक हो गया है, वहाँ पे अपन इसको बिल्कुल बंद कर देवें। और दोस्तों ये जो मेडिसिन है देना इसलिए आसान है, ये लिक्विड फॉर्म में है, तीस एम एल की पैकेजिंग में है। आप कोई भी दूध है उसके साथ आप मिला के दे सकते हो, या इवन आप थोड़ी सी जो मेडिसिन है ब्रेड के ऊपर लगा के भी दोस्तों Street डॉग को आप खिला सकते हो। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।